तो आज हम सीखेंगे कि सीपीसीटी का जो आईडी पासवर्ड होता है या फॉर्म होता है उसमें ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर कैसे अपडेट या चेंज करें और हमारा जो पासवर्ड होता है उसको रीसेट भी कैसे करते हैं, ये सब जानकारी आज हम सीखेंगे। तो वीडियो को आप शुरू से लास्ट तक देखें, ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं रहेगा। तो अब आगे हम चलते हैं। अपने मोबाइल या कंप्यूटर में आप गूगल ओपन कीजिए। गूगल ओपन करने के बाद टाइप कीजिए सीपीसीटी, उसके बाद सर्च कीजिए। सर्च करने के बाद हमारे सामने पहले ही नंबर पर सीपीसीटी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो आ गई है। यहाँ पर यूआरएल भी दिखाई दे रहा है हमको, W W dot C P C T dot M P dot G O V dot in. फिर इसके बाद हम यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे जो सीपीसीटी होम लिखाई लिखा दिखाई दे रहा है। इस पर क्लिक करने के बाद एक नया पेज हमारे सामने ओपन होके आ गया है। इस पेज पर हमें क्या करना है, यहाँ पर जो राइट साइड में एक्सिस्टिंग यूजर और रजिस्टर नाउ लिखाई लिखा दिखाई दे रहा है, इस पर हम क्लिक करेंगे। इसमें से हम एक्सिस्टिंग यूजर पर क्लिक करेंगे। एक्सिस्टिंग यूजर पर क्लिक करने के बाद हमको स्लाइड करते हुए नीचे आना है और आईडी पासवर्ड यहाँ पर डालने के लिए बोला जाता है। लॉगिन होते हैं हम अपने एप्लीकेशन फॉर्म में, तो अभी लॉगिन नहीं होना है, हमें मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी चेंज करना है। तो यहाँ पर लिखा दिखाई दे रहा है update mobile number and email ID, तो इस पर क्लिक करेंगे हम। इसके बाद हमारे सामने फिर से एक नया पेज ओपन होके आएगा। अभी प्रोसेसिंग चल रही है, तो प्रोसेसिंग पूरी होने दो। देखिए प्रोसेसिंग पूरी हो चुकी है। अब इसको स्लाइड करते हुए हम नीचे की तरफ आते हैं। तो यहाँ पर हमसे कुछ जानकारियाँ मांगी जाएंगी, उनको हमें फिल करना होगा, तभी हमारा मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी अपडेट होगा, नहीं तो नहीं होगा। यहाँ पर आपका टेंथ का रोल नंबर डलेगा और नीचे उसके ट्वेल्थ का। तो आपको ये फिल करने के बाद आप नीचे आएंगे और न्यू ईमेल आईडी और न्यू मोबाइल नंबर, आप जो भी अपनी नया ईमेल आईडी फॉर्म में फिल करना चाहते हैं, जो रजिस्ट्रेशन है उसमें फिल करना चाहते हैं, तो अपनी नया ईमेल आईडी डालिए यहाँ पर और नया मोबाइल नंबर, जो भी आप मोबाइल नंबर अपडेट करना चाहते हैं। उसके बाद आपको नीचे कैप्चा दिखेगा एक, ये लिखा दिखाई दे रहा है M J E three I I seven. इस कैप्चा को इसमें नीचे वाले कॉलम में भर देना है, जैसे स्मॉल एम है, फिर उसके बाद जे। अब जे बड़ा दिखाई दे रहा है तो इसका मतलब ये नहीं कि ये कैपिटल में है, कैपिटल में नहीं है वो। फिर उसके बाद E three I I seven, जैसा इसमें दिखाई देता है वैसा ही हमें फिल करना होता है। ऐसा करने के बाद आप ये लिखा है, दिखाई दे रहा है आपको वैलिडेट एंड अपडेट, इस पर क्लिक करेंगे। वैसे ही आपने जो ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर अपडेट किया है या चेंज किया है तो उस पर आपके मैसेज इनबॉक्स में पहुंच जाएंगे और उस मैसेज में ईमेल आईडी और पासवर्ड आपके होंगे। और जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन ओपन करके देखेंगे, मतलब सीपीसीटी की वेबसाइट पर आप लॉगिन होकर रजिस्ट्रेशन अपना चेक करेंगे तो वहाँ पर आपको जो अपडेट किया है आपने मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी वो आपको दिखाई देने लगेंगे। अब आगे बात करते हैं हम पासवर्ड कैसे रीसेट करें। तो देखिए फिर से हम पीछे एक पेज पर ही वापस आए हैं। तो जहाँ से मैंने आपको बताया था अपडेट मोबाइल और ईमेल आईडी पर जाना है, वहीं पे बगल में फॉरगेट पासवर्ड लिखा है, इस पर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद हमसे पूछा जा रहा है कि आप टेंथ या ट्वेल्थ का कोई कोई सा भी एक रोल नंबर इसमें एंटर कीजिए, चाहे तो आप टेंथ का कर दीजिए या ट्वेल्थ का। उसके बाद इस कैप्चा को डाल दीजिए आप। अभी मैंने पीछे बताया था हर बार नया कैप्चा मिलेगा आपको। उसके बाद कैप्चा फिल करने के बाद आप जो गेट पासवर्ड आपको दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक कर देना है। वैसे ही आपके जो रजिस्टर्ड ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर है उस पर एक मैसेज आ जाएगा, उसमें ईमेल आईडी ओ सॉरी आईडी और पासवर्ड आपको दिख जाएगा। और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आगे हम बात करेंगे कंप्यूटर में जो मंगल फ़ॉन्ट वगैरह और भी तमाम चीज़ें हैं वो दिक्कत करती हैं, तो उनका सॉल्यूशन हम कैसे करें। तो वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा उसका। तो सबको शुभ रात्रि।